आप सभी को प्रणाम। सामूहिक स्वाध्याय का समय हो गया है। सभी शांतचित्त होकर बैठें, दोनों हाथ गोदी में, नेत्र बंद, गायत्री महामंत्र साथ साथ सांस दोहराएं। ओम भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। हमारा युग निर्माण सत्संकल्प। हम ईश्वर को सर्वव्यापी न्यायकारी मानकर उसके अनुशासन को अपने जीवन में उतारेंगे। शरीर को भगवान का मंदिर समझकर आत्मसंयम और नियमितता द्वारा आरोग्य की रक्षा करेंगे। मन को कुविचारों और दुर्भावनाओं से बचाए रखने के लिए स्वाध्याय एवं सत्संग की व्यवस्था रखे रहेंगे। परम पूज्य गुरुदेव और वंदनीय माता जी के सूक्ष्म उपस्थिति में आज का स्वाध्याय। आज के स्वाध्याय में हम आत्मबल तपश्चर्या से ही मिलता है, उस पर आगे का स्वाध्याय करेंगे। भारतीय इतिहास के उज्ज्वल पृष्ठ इन अध्यात्म विज्ञानी तपस्वी महापुरुषों के चरित्रों से भरे हुए हैं, जिन्होंने असंभव को संभव कर दिखाया और प्रकृति के साधारण विषयों को ही उलट पुलट करके दिशा दिखाई। तब करके लोग ऐसी ऐसी विचित्र शक्तियाँ, विचित्र वरदान, विचित्र पदार्थ प्राप्त करते थे जो साधारणतः देखने या सुनने में नहीं आती। श्राप और वरदान के कारण ऐसे कार्य संपन्न होते थे जो साधारण जीवन में आश्चर्यजनक एवं असंभव मालूम पड़ते थे। अष्ट सिद्धियों का वर्णन योग ग्रंथों में मिलता है। पतंजलि योग दर्शन को विभिन्न साधनाओं के विभिन्न प्रतिफल बताए गए हैं। वे ऐसे हैं जो साधना और तपश्चर्या से विमुख व्यक्तियों को असत्य मालूम दे सकते हैं, पर जिनके कारण अंतर्बल को जाना और अभिवर्धन किया है, वह भली प्रकार समझते हैं कि यह विभूतियां तो तुच्छ हैं। साधना के बल पर आत्मा को इतना महान बनाया जा सकता है कि वह परमात्मा के समान बन जाए। परमात्मा सत्ता का साझेदार बनकर वही सब अधिकार प्राप्त कर ले जो स्वयं परमात्मा को प्राप्त है।
तप एक विशुद्ध विज्ञान है। जिस प्रकार रसायन विधा, पशु विधा, चिकित्सा विधा, शिल्प शास्त्र, विद्युत विज्ञान, कृषि विधा, संगीत, शिक्षा आदि अनेकों स्थूल विधाएं इस संसार में विविध प्रयोजनों के लिए प्रयुक्त होती हैं, उसी प्रकार सूक्ष्म जगत में काम कर रही उन प्रक्रियाओं पर नियंत्रण प्राप्त करने में आत्मविधा का उपयोग होता है। जिस प्रकार मस्तिष्क में जो करने का विचार आता है वही शरीर काम करने लगता है, उसी प्रकार सूक्ष्म जगत में जो प्रक्रिया काम करती है वे ही कुछ समय उपरांत घटनाओं के रूप में प्रकट हो जाती हैं। जिस प्रकार विचारों पर नियंत्रण करके हम अपने साधारण कर्मों को भलाई या बुराई की दिशा में मोड़ सकते हैं, उसी प्रकार सूक्ष्म जगत में काम कर रही प्रक्रियाओं को आत्मबल के आधार पर प्रभावित कर दिया जाए तो संसार में जैसी घटनाएं घटित होने की तैयारी थी उसे रोका, मोड़ा या बदला जा सकता है। प्राचीन काल में जो भी लोग ऐसा करते भी रहे हैं, आज वैज्ञानिक बादलों पर बर्फ का चूरा छिड़क कर जहाँ चाहें वहाँ मनचाही वर्षा कराने में सफल हो गए हैं। अध्यात्म विज्ञान के वैज्ञानिक अपनी आत्मशक्ति को बर्फ के चूरे से भी अनेकों गुना सूक्ष्म और सशक्त बना लेते हैं कि उसे विश्व की गतिविधियों को अनिष्ट की दिशा में जाने से रोककर मंगलमय परिस्थितियों की विश्वहितकारिणी वर्षा करा सके। विश्व की सार्वभौमिक परिस्थितियों को दुख, दरिद्र की, रोग शोक की, भय कलह की परिस्थितियों से बहुत अंशों में बचा सकना और किन्हीं भयानक संकटों को अपने बढ़े हुए आत्मबल द्वारा संतुलित करना योगियों की शक्ति के अंतर्गत आ जाता है। वे ऐसा करते भी हैं। कई बार व्यक्तिगत रूप से भी कुछ सत्पात्रों को आवश्यक सहायता प्रदान करते हैं, जिससे कि तत्कालिक कठिनाइयों से छुटकारा पाकर धर्म सेवा के कार्यों में अधिक प्रगति कर सकें। तपस्वी लोगों के बारे में यह सोचना उचित नहीं है कि वे केवल अपने ही लाभ के लिए इतने कष्ट उठाकर तप करते हैं। अपना निज का स्वार्थ तो उनका इतना ही होता है कि अपनी आत्मा को तप की अग्नि में तपाकर खरे सोने के समान निर्मल बना लें, जिससे उसे परमात्मा का सजातीय बनने और उसमें मिल सकने योग्य करना संभव हो सके।
जिस प्रकार के ऊपर चढ़ी हुई राख के कारण उसका रंग काला और प्रकाश और गर्मी का अभाव दिखता है, उसी प्रकार आत्मा पर भी पाप तापों का आवरण चढ़ा होने से वह अल्पज्ञ एवं दीनहीन स्थिति में पड़े हुए साधारण जीवों जैसा दिखाई पड़ता है। पर जब साधनात्मक प्रयत्नों द्वारा वह राख का परत हट जाता है तो अंगार अपनी प्रकाशवान उष्णता युक्त स्थिति को पुनः प्राप्त कर लेता है। उसी प्रकार ईश्वर का अविनाशी अंश आत्मा भी तब अग्नि में अपने को तपाकर निर्मल, निष्पाप एवं निरावरण बनाकर ईश्वरीय दिव्य प्रभा से चमकने लगता है। साथ ही उसमें वे सब विशेषताएं भी उत्पन्न हो जाती हैं जो ईश्वरीय प्रकाश से परिपूर्ण आत्मा में होनी चाहिए। परमार्थ और परोपकार के बड़े बड़े आयोजनों द्वारा लोगों को जो कुछ लाभ पहुंचाया जाना संभव है, उतना आत्मबल के धनी अपनी अपनी आत्मशक्ति के थोड़े से छींटे छिड़क कर कर ही पहुंचा सकते हैं। किसी पुण्य प्रारब्ध से हीन दीन दरिद्र व्यक्ति को कोई अन्न दान करने वाला दानी कुछ दिन तक पेट ही भर के रहने की व्यवस्था कर सकता है, उसके प्रारब्ध जन्य दरिद्र को दूर नहीं कर सकता। पर कोई तपस्वी अपने तप का एक छोटा सा अंश उसे दे दे तो उतने मात्र पुण्य से वह उम्र भर धनी संपन्न लोगों जैसा उन्नत जीवन व्यतीत कर सकता है। वैसा उन्नत जैसा शायद उस अन्न दान करने वाले का स्वयं भी ना हो। औषधालय खोलने वाला व्यक्ति तत्कालिक उपचार भी कष्ट निवारण में अपने चिकित्सा कार्य द्वारा कुछ लाभ पहुंचा सकता है, पर यदि दुष्कर्मों के फलस्वरूप उसके शरीर और मन अनेकों कष्टकारक विकृतियां समय समय पर फूटती रहती हैं तो उनका उपचार कोई चिकित्सक नहीं वरन आत्मबल संपन्न तपस्वी ही कर सकता है। स्कूली शिक्षा की व्यवस्था करने वाले विद्यादानी किसी को उच्च पदवीधारी बनाकर रोजी रोटी कमाने लायक तो बना सकते हैं, पर आत्मबल का कहीं से एक कण मिल जाने पर तो वाल्मीकि सरीखे डाकू भी बिना किसी कॉलेज में प्रवेश किए आदि कवि महर्षि वाल्मीकि बन सकते हैं।
श्रम, समय, धन और मस्तिष्क द्वारा किए जाने वाले परोपकार लोगों का कुछ भला तो करते ही हैं, पर वह थोड़ा सा तत्कालिक और अस्थिर होता है। उनका स्वरूप प्रकट दिखाई देने के कारण संसार में उनकी प्रशंसा तो खूब होती है, पर पुण्य उसी अनुपात से होता है जिस अनुपात से कि लोगों को साधारण या गंभीर समस्याओं का समाधान उनके द्वारा संभव होता है। कीर्ति भी सत्कर्मों का ही एक फल ही है। साधारण पुण्यों का फल भी कीर्ति तक ही सीमित है। लोग अपने नाम का पत्थर लगाकर अपनी प्रशंसा छापे में छपाकर अपने दान की कीमत जीते जी ही वसूल कर लेते हैं। फिर परलोक में तो थोड़ी छूछ मात्र ही मिलनी शेष रह जाती है। गत अंक में छिपे पिछले लेख में अनेक पुण्य परमार्थों की चर्चा और प्रशंसा की गई। स्वार्थ में दिन रात डूबे हुए केवल अपना ही घर भरने और मौज मजा करने की धुन में लगे हुए लोगों के द्वारा इतना होना भी अच्छा ही है। सारे के सारी शक्तियां वासना और तृष्णा में लगाने की अपेक्षा यदि उनका कुछ समय श्रम और धन किसी शुभ कार्यों में परमार्थ में लग जाना, तो उतने अंशों में तो उनका समय और धन सदुपयोगी माना जा सकता है। ना कुछ से कुछ अच्छा वाली कहावत के अनुसार जो भी कोई थोड़ा बहुत पुण्य परमार्थ कर ले वह अच्छा ही है। इस निमित्ती से उसके मन पर जितने कुछ धर्म संस्कार जमते हैं वे आगे चलकर सन्मार्ग में सहायक ही होते हैं। इस दृष्टि से परमार्थ के प्रयत्न उचित और उत्तम ही हैं। यही प्रयत्न हमें श्रेष्ठ बनाते हैं, पर इसका अर्थ यह नहीं है कि उनकी तुलना आत्मबल उपार्जन करके तप के प्रयत्नों से की जाने लगे। दोनों की स्थिति में उतना ही अंतर है जितना चींटी और हाथी में होता है। यूं यद्यपि तप के अनेक मार्ग हैं, विदेशी या विधर्मी लोग अन्य पद्धतियों से भी अपनी साधनाएं करते हैं और उनसे यथासंभव लाभ भी उठाते हैं, परंतु अध्यात्म विज्ञान के सूक्ष्मदर्शी ऋषियों ने अपने योग बल से यह भी देख लिया था कि गायत्री की सहायता के बिना कोई तप अधिक फलदायक नहीं हो सकता। इसलिए भारतीय पद्धति में महामंत्र को सबसे अधिक महत्व दिया गया है। इतिहास पर दृष्टिपात करने से पता चलता है कि यहाँ इसी mahavigyan के आधार पर आत्मकल्याण के महान अभिमान किए जाते हैं।
प्रायः सभी ऋषियों ने इस राजमार्ग को अपनाया है। ऋषि महर्षियों में जो विशेषताएं थीं उनमें उनकी तपस्या ही एकमात्र कारण थी। विश्वामित्र, वशिष्ठ, याज्ञवल्क्य, भारद्वाज, अत्रि, गौतम, कपिल, कण्व, पतंजलि, व्यास, वाल्मीकि, चैवन्य, शुकदेव और नारद, दुर्वासा आदि ऋषियों के जीवन वृत्तांत पर विहंगम अवलोकन किया जाए तो सहज ही पता चल जाता है कि उनकी महानता का, उनके अद्भुत एवं महान कार्यों का कारण उनका गायत्री तप ही था। विश्वामित्र जी के द्वारा अपने तपोबल की शक्ति से नई सृष्टि का बनाया जाना और त्रिशंकु को सशरीर स्वर्ग भेजने की कथा प्रसिद्ध है। वशिष्ठ को कामधेनु गौ गायत्री को ले जाने के लिए जब राजा विश्वामित्र गए थे तब वशिष्ठ जी ने निशस्त्र होते हुए भी राजा की भारी सेना को परास्त कर दिया था। भगीरथ जी तप करके गंगा जी को स्वर्ग से पृथ्वी पर लाए थे। अम्बरीश का तपोबल जब दुर्वासा ऋषि के पीछे मृत्यु चक्र बनकर दौड़ा तो अंत में दुर्वासा को अम्बरीश की शरण में जाकर ही प्राण बचाने पड़े थे। इस प्रकार की अगणित कथाएं ऐसी हैं जिनसे प्रकट है कि तप के द्वारा कुछ विलक्षण शक्तियां तपस्या में उत्पन्न होती है। श्राप और वरदान की अनेक कथाएं मौजूद हैं। कपिल के श्राप से राजा सगर के 100 पुत्र भस्म हो गए थे। ऋषियों को पालकी में जोतकर सवारी करने वाले राजा नहुष, जो अगस्त्य ऋषि के श्रापवश गिरकर जिन्हें सर्प होना पड़ा था। राजा निग्र ऐसे ही क्रोध के भाजन बनकर गिरगिट की योनि में प्राप्त हुए थे। गौतम के श्राप से अहिल्या शिला हो गई थी और इंद्र को शतभंग होने की कुरूपता धारण करनी पड़ी। गुरु पत्नी से गमन करने का श्राप चंद्रमा के ऊपर कलंक के रूप में अब भी विद्यमान है। श्रृंगी ऋषि के श्राप से राजा परीक्षित को तक्षक सर्प ने काटा था। शुक्राचार्य के श्राप से कच की विद्या निष्फल हो गई थी। श्रवण कुमार को मृग जानकर तीर मारने पर उसके पिता का श्राप राजा दशरथ को लगा था और अंत में राजा को भी पुत्र शोक में प्राण त्यागने को विवश होना पड़ा था। ऋषिमुख पर्वत पर वाली श्राप वश ही नहीं जा पाती। मेघ दूत का यक्ष शाप वक्ष की अपनी प्रियतमा से वियोग का दुख सहता है। इसी प्रकार वरदानों का भी इतिहास है। देवताओं और ऋषियों के वरदानों से अनेकों को अनेक प्रकार की दिव्य शक्तियां प्राप्त हुई हैं और वे उस कृपा के कारण असाधारण लाभों से लाभान्वित भी हुए हैं।
तप के द्वारा सांसारिक सुख सौभाग्यों से परिपूर्ण बनने वालों के उदाहरण भी कम नहीं हैं। ध्रुव ने तप करके राज्य पाया था। राजा दिलीप की संतान ना थी। उन्होंने पत्नी समेत वशिष्ठ जी के आदेशानुसार नंदिनी गायत्री की उपासना की थी। तदनुसार उन्हें महाप्रतापी पुत्र की प्राप्ति हुई। योगी राज मच्छिंद्रनाथ की भस्म विभूति के द्वारा महायोगी गोरखनाथ का जन्म हुआ था। अंजनी ने कठिन तप करके बजरंगी हनुमान जी का प्रसव किया था। दशरथ जी यज्ञ के पुण्य प्रताप से संतानहीन के दुख से मुक्ति मिली थी और 4 पुत्र प्राप्त हुए थे। कर्ण को नित्य 1.25 मन स्वर्ण प्राप्त होने का वरदान प्राप्त हुआ था। वह इस स्वर्ण को नित्य दान कर दिया करते थे। केवल महापुरुषों को ही तप करके अधिकार हो ऐसी बात नहीं है। स्त्रियां भी पुरुषों के समान ही इस क्षेत्र में पूर्ण अधिकारिणी हैं। आत्मा ना स्त्री है और ना पुरुष, वह ईश्वर का विशुद्ध स्फुलिंग है। उसे तप करके आत्मा को परमात्मा से मिला देने का स्वाभाविक अधिकार सदा से ही प्राप्त है। पार्वती जी का तप प्रसिद्ध है। गार्गी, मैत्रेय, अनुसुईया, अरुंधति, अहिल्या, मदालसा, देवयानी, कुंती, शतरूपा, वृंदा, मंदोदरी, तारा, द्रौपदी, दमयंती, गौतमी, अपाला, सुलमा, शाश्वती, उसीजा, सावित्री, लोपमुद्रा, प्रतिशयी, वैशालिनी, बेहुला, गांधारी, अंजनी, शर्मिष्ठा, देवहूति, अदिति, दिति, सची, सत्यवती, सुकन्या, सौभ्या, तारा, मंदोदरी, घोपा, गोधा, विश्ववारा, जुहू, रोमाशा, श्रता, वयुना आदि अगणित तपस्विनी एवं आत्मशक्ति संपन्न नारियों के वृत्तांत इतिहास पुराणों में विस्तार पूर्वक वर्णित हैं। उसे पढ़कर यह भली प्रकार जाना जा सकता है कि प्राचीन काल में स्त्रियां भी पुरुषों के समान ही तपश्चर्या के क्षेत्र में बढ़ी हुई थी। गायत्री माता की गोद में उसके पुत्र और पुत्री समान रूप से क्रीड़ा कलोल कर सकते हैं और समान रूप से पैपान कर सकते हैं। तपस्या का प्रचंड प्रताप। स्वाध्याय के अंतिम कालखंड में कुंती ने कुमारी अवस्था में गायत्री माता द्वारा उनके मंत्र से सविता के भर्ग को आकर्षित करके गर्भ धारण किया था और उसके द्वारा कर्ण का जन्म हुआ था। नारद जी द्वारा सावित्री को जब यह बता दिया गया कि सत्यवान का जीवन काल केवल 1 वर्ष का है, तब सावित्री ने तप करना आरंभ कर दिया और 1 वर्ष में ही वह शक्ति प्राप्त कर ली कि वह अपने पति को यम के हाथों से भी वापस लौटा सकी।
दमयंती का तप ही था जिसके कारण कुचेष्टा प्रयत्न करने वाले व्याध को उस देवी के श्राप से भस्म होना पड़ा। गांधारी आंखों से पट्टी बांधे रहकर नेत्रों का तप करती थी, जिससे उसकी दृष्टि में इतनी शक्ति उत्पन्न हो गई थी कि उनके देखने मात्र से दुर्योधन का शरीर अमेघ हो गया था। जिस जगह पर उसने लज्जावश कपड़ा डाल दिया था वही कच्ची रह गई थी और उसी पर प्रहार करके भीम ने दुर्योधन को मारा था। अनुसुईया के तप ने ब्रह्मा, विष्णु, महेश को 6-6 महीने के बालक बना दिया था। सती सांडली के तपोबल ने सूर्य के रथ को भी रोक दिया था। यह माता सती सांडिलिनी का तप था। तप शक्ति उत्पादन का विशुद्ध विज्ञान है। तपस्वी को निश्चित रूप से आत्मशक्ति मिलती है। उस शक्ति का किस कार्य में किस प्रकार उपयोग किया जाए, यह दूसरा प्रश्न है। जैसे धन बल, बुद्धि बल, शरीर बल, अधिकारी बल आदि का कोई मनुष्य सदुपयोग या दुरुपयोग कर सकता है, वैसे ही तपोबल को दैवीय या आसुरी कार्यों में प्रयुक्त किया जा सकता है। प्राचीन काल में असुरों ने बड़े बड़े तप किए थे और अपने अपने पुरुषार्थ के अनुरूप वरदान भी पाए थे, परंतु उनका मार्ग अनुचित था, इसलिए वह तप उनकी प्रभुता बढ़ाते हुए भी नाश का कारण सिद्ध हुआ। रावण, कुंभकर्ण, मेघनाद ने बड़े बड़े तप किए थे और उन्हीं के फलस्वरूप वे इतने सामर्थ्यवान हो गए थे कि उन्हें तीनों लोकों में कोई भी जीत ना सकता था। अंत में उन्हें समेटने के लिए एक अवतार को ही आना पड़ा। भस्मासुर स्वयं को अपने वरदाता शंकर जी को तप करके उन्हें भस्म कर देने के लिए वह तैयार हो गया था। हिरण्यकश्यपु, हिरण्याक्ष, महिषासुर, शुंभ निशुंभ, कंस, जालंधर, अहिरावण, महिरावण, मारीची, खरदूषण, सहस्त्रबाहु, कालनेमी, सुंदु, उपसुंद आदि, सुनंद, अनेकों असुरों ने तप द्वारा ही इतनी शक्तियां प्राप्त की थी कि उनके आतंक से समस्त संसार कंपायन होने लगा था और उनके विनाश के लिए भगवान को विशेष आयोजन करना पड़ा था। तपोबल का आसुरी उपयोग करने वाली स्त्रियों की संख्या भी बहुत है। शूर्पणखा, तांडका, त्रिजटा, लाकिनी, सुरसा, पूतना, विशिखा, करकटी, होलिका, ठुठरा आदि के उपाख्यान सर्वविदित हैं।
तांत्रिक विधा के अनुसार साधन करने वाले अघोरी, कपालिका, ब्रह्मराक्षस, बैताल, अग्निमुख, दृष्टिशूल आदि पुरुषों की भांति विशाखा, कृत्या, कुष्मांडी, भैरवी, सतचक्रक, भद्रा, प्रभारी, डाकनी, शाकिनी आदि प्रकृति की स्त्रियां भी तपोबल का आसुरिक उपयोग करती हैं। यह मार्ग दूषित अवश्य है, पर इसमें दोष विज्ञान की नहीं, उसके प्रयोक्ता का है। चाकू से कलम बनाना या किसी का पेट फाड़ना, यह अपने ही भले और बुरे कर्म हैं। इनसे चाकू की निंदा नहीं होती है। वे महापुरुष जो इतिहास में उज्ज्वल नक्षत्र की तरह चमक रहे हैं, उनके पीछे भौतिक नहीं, आत्मिक बल ही है। भीष्म जी सरसैया पर उत्तरायण सूर्य आने की प्रतीक्षा में महीनों तक मृत्यु को दुत्कारते रहे। शीश कटा हुआ रावण अपनी अंतिम सांस लेते हुए लक्ष्मण जी को राजनीति सिखाता रहा। ब्रह्मवाहन का कटा हुआ सिर भी संजय को वह दिव्य दृष्टि, अपनी अनुभूतियां और अभिलाषाएं प्रकट करता रहा। संजय को वह दिव्य दृष्टि प्राप्त थी कि वह घर बैठे महाभारत के सारे दृश्य धृतराष्ट्र को सुनाते हैं। वाल्मीकि जी ने रामावतार से पूर्व ही उनका सारा इतिहास लिख दिया। दधीचि ऋषि की हड्डियों में इतना प्रचंड तेज था कि उन्हीं के द्वारा बना हुआ व्रज वृत्तासुर को मारने में सफल हुआ। परशुराम जी अकेले होते हुए भी पृथ्वी के समस्त राजाओं को सेना समेत संहार करने में सफल हुए। धौम्य ऋषि के आशीर्वाद मात्र से अरुणी के समस्त विधाओं का विद्वता प्राप्त हो गई थी। जिन्होंने इतिहास पुराण पढ़े हैं उन्हें इस प्रकार के असंख्य उपाख्यानों का पता है। तप की महत्ता अनादिकाल से लेकर अब तक समान रूप से अक्षुण्ण बनी हुई है। पूर्णकाल में तप की ओर लोगों को अधिक रुचि थी, इससे वे अधिक प्रतापी थे। यह रुचि घटने के साथ साथ प्रताप में भी घटोत्तरी होती गई। मध्यकाल में भी जब जो आत्माएं चमकी हैं उनमें आत्म तेज का ही प्रकाश रहा है। संत कबीर, नानक, दादू दयाल, रैदास, रामानुज, सूरदास, तुलसीदास, रामकृष्ण परमहंस, रामतीर्थ, विवेकानंद, विरजानंद, दयानंद, तिलक, गांधी, मालवीय, अरविंद, रमन आदि के पीछे तपस्या की ही ज्योति जगमगाती हुई देखी जा सकती है। यो तपस्या के अन्य मार्ग भी हैं, पर स्मरण रखना चाहिए कि उन मार्गों में भी सूक्ष्म रीति से गायत्री का ही विज्ञान संबंध है।
gayatri के द्वारा ही अधिकांश तपस्वी तप करते हैं, क्योंकि यह रास्ता सबसे सरल, सर्वसुलभ, हानि रहित, शीघ्र फलदायी और यही विरक्त स्त्री पुरुष सभी के लिए सुसाध्य है। आज के स्वाध्याय में हम तप साधना द्वारा दिव्य शक्तियों का उद्भव पर स्वाध्याय प्रारंभ करेंगे। तप साधना द्वारा दिव्य शक्तियों का उद्भव। तपश्चर्या की महत्ता के वर्णन दिग्दर्शन की दृष्टि से शास्त्रकारों ने कहा है कि ईश्वर भी तप के ही प्रभाव से सृष्टि रचना में समर्थ हुआ है। यह पूर्व तपसो जातमदभ्यः पूर्वमाजत्य गुहा प्रविश्य तिष्ठितं यो भूतेभिव पश्यत्। अर्थात उस परमेश्वर ने सर्वप्रथम तप किया, उस तप के श्रम स्वेद से जल उत्पन्न हुआ। यो अकाम्यत बहुश्याम प्रजायेत्य स तपो अत्यपतम स तपस्वप्त्वः इदसर्वं सृजत यदकिंचं सत सृष्ट्वा तदित्व प्रविशत्य। तैत्तिरीय वल्ली 6 में। अर्थात उस परमात्मा ने प्रकट होने की इच्छा की, उसे तो तप किया, तप की शक्ति से जगत रचा और उसी में प्रविष्ट हो गया। तस्मै शः होवाच प्रजा कामो व प्रजापतिः स तपो अत्यपतम स तपस्वस्त्वः स मिथुन मुत्वपदायते रियं च प्राणं चैत्रिय मे बहुधा प्रजाः करिष्यति इति। आदित्यो हैवे प्राणो रविवेव चन्द्रः रविवार्य एतत्सर्वं यन्मूर्तं चमायुर्तं च तस्मार्तेरेव रय्य। अर्थात प्रजा उत्पन्न करने की कामना करने वाले प्रजापति ने तप किया, तप द्वारा प्राण और रई ये दो तत्व उत्पन्न किए। संसार में जो मूर्तिमान है वह प्राण है और जो अमूर्तिमान है वह रई है। मत्स्य पुराण में तपस्वचार प्रथम मारणम पितामह आविर्भूतस्तो वेदोः सांगोपायगत पदक्रमः। अर्थात सर्व प्रथम तो देवों के पितामह ने तप किया, तब सब वेदों का आविर्भाव हुआ और जो अपने अंग, शास्त्र, उपांग तथा पद एवं क्रम से संयुक्त थे। अथैश्य ज्ञानमयेन तपसा चीपमानो अकायमत बहुश्याम प्रजायेति अत्यश्रात तप्यमानित्य सत्य कामात भिक्षाणां जायन्त तित्रो व्याह्यत त्रिपदाः gayatri त्रयो वेद स्त्रयो देवात्रयो वर्णाः स्त्रयो अपश्चन जायन्ते। शांडिल्य उपनिषद में ब्रह्मा ने ज्ञानमय तप से विद्धि प्राप्त की। तब एक से अनेक होने की इच्छा की और इस हेतु पुनः तप किया। तब तीन अक्षर, तीन आवृत्ति, त्रिपदा gayatri, तीन वेद, तीन देव, तीन वर्ण, अग्नि और तीन प्रकट हुए। स्पष्ट है कि तप साधना ही शक्ति और सिद्धि का माध्यम एवं स्रोत है। ईश्वर तप के द्वारा ही यह वितरण स्पष्ट करते हैं कि मनुष्य के लिए अभिष्ट उपलब्धियों का यही एकमात्र मार्ग है। दूध तपाया जाता है तो मलाई और घी निकलता है। धातुएं तपकर बहुमूल्य रसायन एवं भस्म बनती है। सामान्य अन्न तपाए जाने पर स्वादिष्ट आहार बनता है। कच्ची मिट्टी तपाने पर दृढ़ पाषाण बन जाती है। कच्चा लोहा पक जाने पर इस्पात बनता है। स्वर्ण अग्नि संस्कार द्वारा आभामय हो जाता है। तपता हुआ सूर्य अपनी आत्मा और उष्मा से समस्त विश्व में प्राण वर्षा करता हुआ ग्रह परिवार को अपने साथ बांधे रहता है। हिमालय की बर्फ तप कर गंगा यमुना का प्रवाह बनती है। खारा और भारी जल तप के द्वारा ही हल्के मीठे जल वाले बादल बन जाते हैं और दूर दूर तक की यात्राएं करता है। आज का स्वाध्याय यहीं तक। आप सभी को प्रणाम। धन्यवाद।